हेलो मेरे प्रिय विद्यार्थी, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो क्लास बारह की हंड्रेड मार्क्स हिंदी दिगंत भाग दो का सिलेबस जो है आप सभी ने जानते होंगे कि क्या है, नहीं जानते होंगे तो ज़रूर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देखिएगा। और बालकृष्ण भट्ट यानी पहला चैप्टर दिगंत का बातचीत है, जो कि बातचीत किस प्रकार की जाती है और किस प्रकार नहीं। तो लेखक हैं बालकृष्ण भट्ट। तो इस वीडियो में हम लोग जीवन परिचय जानेंगे बालकृष्ण भट्ट का, कि बालकृष्ण भट्ट ने अपने जीवन में क्या-क्या किया और इनकी पूरी इतिहास क्या है। ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप सभी जानते हैं, फिफ्टी प्रश्न, फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव आते हैं, पचास प्रतिशत, जो कि पचास प्रतिशत में से कुछ प्रश्न, बहुत सारे जो भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव में वस्तुनिष्ठ में पूछे जाते हैं वो लेखक से ही होते हैं। तो हम लोग हर चैप्टर के शुरुआती वीडियो में लेखक परिचय लेकर आएंगे, उसके बाद हम लोग लेखक के बारे में समझने के बाद चैप्टर को समझेंगे। तो आइए इस वीडियो में हम लोग लेखक परिचय के बारे में समझते हैं और जानते हैं। साथ ही साथ आपको इस यूट्यूब चैनल पर class12th के लिए हंड्रेड मार्क्स इंग्लिश और हंड्रेड मार्क्स हिंदी का भी मिलता रहेगा और आप लोग को पूरी सिलेबस जो है ऐसे ही कंप्लीट होते जाएगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप लोग वॉच कर लेते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, जिससे क्या होता है कि उतनी मोटिव नहीं मिल पाती है जितनी तरीके से ये पीडीएफ पीपीटी बनाने में मेहनत लगती है, उतनी मेहनत कामयाब नहीं होती। तो ओके माय डियर स्टूडेंट, अब हम लोग आइए बालकृष्ण भट्ट के जीवन परिचय के बारे में समझते हैं और जानते हैं। <clears throat> बालकृष्ण भट्ट के बारे में सबसे पहले क्या है कि बालकृष्ण भट्ट शुरुआती दिनों में यानी प्रारंभिक युग के प्रमुख पत्रकार थे। हिंदी की उस समय उतनी अच्छे से उदय भी नहीं हुई थी कि उस समय बहुत ही एक बड़े पत्रकार और निबंधकार हिंदी के आधुनिक आलोचना के प्रवर्तकों में अग्रण्य यानी बहुत ही जाने माने हस्तियों में से एक थे। बालकृष्ण भट्ट का जन्म तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी को हुआ था, ठीक ना। और इनके पिता का नाम बेनी प्रसाद भट्ट है।
आप सभी से ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ है, उनके पिता का नाम क्या है। बालकृष्ण भट्ट जी के पिताजी जो थे पेशे से व्यापारी थे और उनकी माता का नाम पार्वती देवी था, जो कि एक सुसंस्कृत महिला थी, यानी उनको संस्कृत में अच्छी तरीके से आती थी और वो संस्कृत के जानकार थी। बालकृष्ण भट्ट को इनकी माताजी पार्वती देवी जो थी सुसंस्कृत महिला, इन्होंने ही पढ़ाई करने पर जोर दिया कि तुम अध्ययन करो और पढ़ाई करने पर जोर दिया। सबसे पहले इनको संस्कृत ही उन्होंने सिखलाया। आगे हम लोग जानेंगे कि इनकी शिक्षा कैसी थी। सबसे पहले हम लोग ये जान जाते हैं कि बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान जो है वो इलाहाबाद उत्तर प्रदेश यानी प्रयागराज है। ये इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। अब आइए जानते हैं कि इनकी शिक्षा प्रारंभ में कैसे कैसे हुई है। तो इन्होंने प्रारंभ के दिनों में, शुरुआती दिनों में सबसे पहले संस्कृत सीखा और सन 1877 में इन्होंने प्रयाग के मिशन स्कूल में एंट्रेंस की परीक्षा दी, यानी एंट्रेंस प्रवेश परीक्षा दी और उस प्रवेश परीक्षा से ये उस स्कूल में दाखिला लिए और वहाँ पढ़ने लगे। बाद में पढ़ने के बाद ये अठारह सौ उनहत्तर से लेकर 1875 तक प्रयाग के मिशन स्कूल में अध्यापन में कार्यरत रहे। सारा चीज़ों में ये सब करते रहे और आप पढ़ाने भी लगे। अठारह सौ पचासी के पचासी में प्रयाग के सी ए भी, ठीक है, सी ए भी स्कूल में संस्कृत का अध्यापन किया, यानी वहाँ इन्होंने संस्कृत पढ़ाने लगे सी ए भी स्कूल में। बाद में तीन साल बाद 1888 में प्रयाग की कायस्थ पाठशाला इंटर कॉलेज में अध्यापक नियुक्त हुए, लेकिन ये इनका अध्यापन ज़्यादा दिन तक नहीं चल सका, जिसके कारण उग्र स्वभाव के कारण इन्हें नौकरी छोड़नी पड़ी। यानी इनका स्वभाव बच्चों के प्रति, सारा पढ़ाई या इन सब के प्रति, जो बच्चों के प्रति इनका प्रभाव, जो स्वभाव था वो अच्छा नहीं था, उग्र था, बहुत जल्दी उग्र हो जाते थे, जिसके कारण नौकरी छोड़नी पड़ी और अंत में जाकर लेखन कार्य में लग गए, लेखक बन गए। उसके बाद इतना ही नहीं, नौकरी छोड़ने के बाद लेखक के दिनों में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। पिताजी की मृत्यु हो गई। पिताजी की मृत्यु हो गई तो घर में बहुत सारे प्रकार के कारण हो गए। तो उसके बाद इन्होंने घर जो आर्थिक बहुत सारे हुए, गृह कला होने लगे, तो घर छोड़ दिया इन्होंने। और वहाँ से इन्होंने भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेरणा से सन 1877 में हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका निकालनी प्रारंभ की और ये मासिक पत्रिका 33 वर्षों तक निकालते रहे। तो ऐसे इन्होंने आगे बढ़ चलकर काम किया और ऐसा ही नहीं, बहुत सारा घोर संकट इनको सारे चीज़ों का सामना करना पड़ता था। हिम्मत से काम लिया और बालकृष्ण भट्ट ऐसे ही आगे बढ़ते गए अपने जीवन के मुकाम पर। और एक ऐसा अंत दिन आ ही गया जब बालकृष्ण भट्ट हिंदी साहित्य के महान कवि, लेखक, आलोचनाकार, निबंधकार, कथाकार की मृत्यु हो गई और सन 20 जुलाई 1914 को इनका निधन हो गया, जो कि हिंदी साहित्य के लिए बहुत ही एक अपूरणीय क्षति था, क्योंकि बालकृष्ण भट्ट को ऐसा कवि बहुत ही बहुत ही दिनों के बाद ऐसे कवि का उद्भव हुआ जो कि सारे चीज़ों में था। ऐसा क्या किए बालकृष्ण जो कि अपूर्व क्षति हुई, आइए हम जानते हैं उनके कुछ रचनाओं के बारे में। बालकृष्ण भट्ट की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं। सबसे पहले उनका उपन्यास है। उपन्यास में उन्होंने लिखा है रहस्य कथा, नूचन ब्रह्मचारी, गुप्त बैरी, सौ अजान एक सुजान, रसातल यात्रा, उचित दक्षिणा, हमारी घड़ी, सद्भाव का अभाव। ये सब सारे बालकृष्ण भट्ट के उपन्यास हैं। माय डियर स्टूडेंट, आप सभी को मैं बता दूं, उपन्यास एक बहुत ही एक मोटी किताब होती है जो कि सिर्फ एक ही किताब होती है। नाटक पद्मावती, किरातार्जुनीय, वेणी संहार, शिशुपाल वध, नल दमयंती या दमयंती स्वयंवर इसको कहते हैं। दोनों एक ही नाम है। ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछा गया है। तो आइए और कुछ जानते हैं और देखते हैं। वीडियो को अंत तक देखते रहिए, क्योंकि थोड़ी बहुत अगर आप वीडियो के अंत तक देखते हैं नॉलेज बहुत होती है। और इसके बाद हम लोग चैप्टर समझेंगे और अगले वीडियो में चैप्टर समझेंगे। चैप्टर समझने के बाद ऑब्जेक्टिव प्रश्न और ऑब्जेक्टिव प्रश्न समझने के बाद हम लोग समझेंगे इसका जो है ना ऑब्जेक्टिव प्रश्न समझने के बाद प्रश्न उत्तर। प्रहसन किया, प्रहसन हंसी जो होते हैं ये सब सारी चीज, जैसा काम वैसा परिमाण लिखा है, नई रोशनी का विषय, आचार विडम्बना आदि। इन्होंने एक निबंध लिखा है और यह निबंध एक हजार निबंधों का जो संग्रह है और यह निबंध एक हजार निबंध का संग्रह है जो कि इसे भट्ट निबंध माला नाम से जाना जाता है। प्रस्तुत कविता, प्रस्तुत निबंध जो है बातचीत इसी खंड से लिया गया है और ये दो खंडों में प्रकाशित हो चुका है। ठीक है, ओके माय डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग जानेंगे बातचीत के बारे में कि बातचीत आखिर कैसे बातचीत होती है और बातचीत हमें किस प्रकार के निबंध है।
तो वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही पढ़ते रहिए, लगन से मेहनत करते रहिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप सभी को CLASS12th में पढ़ते हैं तो CLASS12th में 100 मार्क्स हिंदी और 100 मार्क्स आपको इंग्लिश पूरी तरीके से कंप्लीट करवाई जाएगी। Thank you, धन्यवाद।